सब्सक्राइब करिए Shree Homoeo यूट्यूब चैनल और बेल आइकॉन दबाकर सभी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाइए।
Hello friends, myself doctor Satya और Shree Homoeo के इस नए वीडियो में मैं आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम आपसे बात करने वाले हैं हम सभी के घर में मौजूद गुणकारी लहसुन के बारे में। जानेंगे दोस्तों कि ये लहसुन आखिर क्यों इतना उपयोगी है और क्यों हम सभी लोगों को अपने डेली लाइफ में, डेली रूटीन में लहसुन का सेवन जरूर से करना चाहिए। ये किन-किन बीमारियों को आपसे दूर रखता है और साथ ही साथ हमें इसका सेवन किस प्रकार से करना चाहिए। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक Treatment पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी दोस्तों से कहना चाहूंगी, जो भी हमारे चैनल Shree Homoeo पे पहली बार आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को टैप कर लें, क्योंकि इस तरह के नॉलेजेबल वीडियोस हम आपके लिए रोजाना लेकर आते रहते हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों, यदि आपके पास कोई क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो, तो आप यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या मेरे लाइव सेशन को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आप मेरे साथ डायरेक्टली जुड़कर अपने लिए सुझाव पा सकते हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं हम लहसुन के बारे में। लहसुन, गार्लिक या एलियम सटाइवा, ये जो मेडिसिन है, ये आप समझ लीजिए कि लहसुन यदि आप सेवन कर रहे हैं तो एक मेडिसिन का ही सेवन कर रहे हैं, क्योंकि इसके अंदर बहुत अच्छी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती हैं जो कई सारी बीमारियों को आपसे दूर रखती हैं। सबसे ज्यादा ये हेल्प करता है आपके हार्ट ट्रबल्स में, यानी आपके दिल से जुड़ी हुई बीमारियां। इसमें लहसुन का बहुत ही अच्छा रोल है, बहुत अच्छा फायदा करता है। खास तौर पे हाई बीपी के पेशेंट, यानी जिन लोगों का ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है, तो लहसुन जो है वो ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करता है। कैसे करता है? जो लहसुन होता है हमारा, तो ये एथेरोस्क्लेरोसिस, यानी हमारी जो आपकी जो ब्लड वेसल्स होती हैं उनमें जो डिपोजिशन हो जाता है फैट का, जिसकी वजह से वो नैरो हो जाती हैं और आपका यदि खून गाढ़ा हो जाता है और वो ठीक प्रकार से निकल नहीं पा रहा है, तो लहसुन एज ए ब्लड थिनर बहुत अच्छा वर्क करता है, आपके खून को पतला करता है और एथेरोस्क्लेरोसिस को भी प्रिवेंट करता है। और इस तरह से ये आपके हाई ब्लड प्रेशर को कम करने में हेल्प करता है। तो हार्ट के लिए बहुत अच्छा टॉनिक जैसा काम करता है, आपके हार्ट की हेल्थ को मेंटेन करता है, ब्लड प्रेशर को लो करता है। इसके साथ साथ दोस्तों, यदि आपको किसी भी तरह का स्किन का डिजीज हो, जिसमें आपको फंगल इन्फेक्शन टाइप लग रहा हो कि यहाँ पे फंगल हो गया, हमें दांत खाज खुजली की प्रॉब्लम है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा खुजली होती है और बार-बार हमें इन्फेक्शन होता है, तो लहसुन के अंदर बहुत ही अच्छी एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल और एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज होती हैं। दैट मीन ये किसी भी तरह के माइक्रोब्स को, यानी जो रोग पैदा करने वाले जीवाणु होते हैं, कीटाणु होते हैं, उनको दूर रखता है। तो अगर आपको स्किन में इस तरह के कोई भी फंगल इन्फेक्शन दिख रहे हो तो आप एक्सटर्नल लहसुन को अप्लाई कर सकते हैं। आप उसको घिसकर थोड़े से सरसों के तेल में मिलाकर पेस्ट बना सकते हैं, या घिसकर अगर गर्मी का सीजन है तो कोकोनट ऑयल यानी नारियल के तेल में मिक्स करके आप उस जगह पर लगा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों लहसुन के अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी यानी सूजन को कम करने का भी गुण पाया जाता है। तो जिन लोगों को आर्थराइटिस यानी हाथ पैर में जोड़ों में दर्द की समस्या रहती है, वो लोग यदि लहसुन का सेवन करते हैं तो उनको इस सूजन से निजात मिल जाती है, क्योंकि लहसुन के अंदर बहुत अच्छी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज भी होती हैं। और आप लहसुन का सेवन करेंगे तो अगर आपको घुटने में दर्द रहता है, चल फिर नहीं पा रहे, तो उसमें भी आराम होगा। इसके साथ साथ आप एक्सटर्नल अप्लाई के लिए तेल भी बना सकते हैं, जिसमें आपको थोड़े से तेल में सरसों का तेल ले सकते हैं, उसमें आप लहसुन को डालकर उसे उबाल करके रख लें और जहां पर भी दर्द हो रहा है वहां पर आप लगाकर मालिश कर सकते हैं। तो आपको अगर सूजन की प्रॉब्लम रहती हो हाथ पैरों में तो लहसुन का सेवन जरूर से करना चाहिए। इसके साथ साथ दोस्तों यदि आप डायबिटीज के पेशेंट हैं, अगर आप फैटी लीवर के पेशेंट हैं, आपका खाना ठीक से नहीं पचता है, इंडाइजेशन की प्रॉब्लम रहती है, पेट भरा भरा सा लगता है और बहुत डकारें आती हैं, खाना ठीक से नहीं पचता है, तो आपका लीवर की समस्या में, फैटी लीवर की प्रॉब्लम में आपको लहसुन का जरूर से सेवन करना चाहिए। ये लहसुन आपके लीवर को हेल्प करता है, आपके लीवर को डिटॉक्सिफाई करने में हेल्प करता है, लीवर को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, हील करने में हेल्प करता है। तो लहसुन का सेवन आपको लीवर की प्रॉब्लम में, खाने पीने में, अपच की समस्या में भी बहुत अच्छा आपको वर्क करेगा। इसके साथ साथ दोस्तों आप लोगों को पता होगा शायद कि लहसुन की तासीर गर्म होती है। तो आपने देखा होगा अक्सर छोटे बच्चों को सर्दी की शिकायत रहती है। तो जिन लोगों की इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, बार बार कफ कोल्ड हो जाता है, तो अगर आप लहसुन का सेवन करने लगेंगे तो आपकी जो बॉडी की ठंडी तासीर है वो दूर होगी और आपकी बॉडी की इम्यूनिटी भी बढ़ेगी और जो बार बार सर्दी, जुकाम, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा जैसी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं उन समस्याओं से भी आपको निजात मिलता है। इसके लिए भी आप लहसुन का सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों, लहसुन बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि इसके अंदर कई सारे आपको beneficial vitamin vitamin B, vitamin C, potassium, selenium, ये सल्फर कंटेनिंग कंपाउंड्स, ये सब चीजें मिलती है। तो ये बॉडी के लिए बहुत अच्छा antioxidant, anti inflammatory, anti microbial, इस तरह से ये वर्क करता है। अब बात कर लेते हैं, यदि आप लहसुन का सेवन कर रहे हैं तो हमें कितना सेवन करना चाहिए। एक दिन में लहसुन की एक से दो कलियां लेना पर्याप्त रहता है, यानी आपकी जो लहसुन की दो फांक रहती है इतना लेना सफिशिएंट है इन अ डे, एक डे में। कोशिश करिए जब भी आप लहसुन ले रहे हैं तो उसे खाली पेट लें और कच्चा लें। खाली पेट और कच्चा लहसुन ज़्यादा फायदा करता है। खाली पेट लहसुन लेने के लिए आप सुबह सुबह लहसुन की एक से दो कली छील लीजिए और उसे आप डायरेक्टली चबा चबा कर खा सकते हैं। लहसुन का प्रयोग दांत दर्द के लिए भी किया जाता है, यानी अगर आपको दांत में भी कभी दर्द हो रहा हो और कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप लहसुन को क्रश करके उसके रस को जहां पर दर्द हो रहा है वहां पे अप्लाई करें, दांत दर्द की समस्या में भी आपको निजात मिल जाएगा। और इसके अलावा दोस्तों, यदि आप लहसुन, आपको कहीं पे सूजन है पैरों में, हाथों में, जॉइंट्स में, तो लहसुन का आप तेल बनाकर लगाइए तो ज़्यादा असर करता है। साथ ही साथ आपको सुबह के समय खाली पेट कच्ची कली लहसुन की एक से दो कलियों का सेवन करना है। लहसुन का सेवन मानते हैं कि इसकी तासीर गर्म होती है, लेकिन फिर भी आप सर्दी और गर्मी दोनों ही मौसम में कर सकते हैं। गर्मियों में आप इसकी सिर्फ एक कली का सेवन करिए और सर्दियों में लगभग दो कली का आप प्रयोग कर सकते हैं। इस तरह से आपको लहसुन का सेवन करना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों, यदि आप किसी छोटे बच्चे को लहसुन दे रहे हैं, जैसे कि छोटे बच्चों को मैंने बताया इम्यूनिटी कफ कोल्ड की प्रॉब्लम रहती है, तो उनको आप एक कली ही दीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा लेने से भी आपको नुकसान होता है, क्योंकि लहसुन एक मेडिसिनल कंटेंट वाला आपका चीज़ है, मेडिसिन इसके अंदर प्रॉपर्टी रहती है, तो एक्सेस भी यदि लेंगे तो भी नुकसान करेगा। इसके साथ साथ कुछ लोगों में, जैसे कि ऐसे लोग जिनका ब्लड प्रेशर लो हो जाता है, या ऐसे लोग जो ऐसी गोलियों या दवाइयों का सेवन करते हैं जिनसे उनका खून पतला हो रहा है, ब्लड थिनर वाली मेडिसिन, उन लोगों को लहसुन का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि लहसुन भी ब्लड प्रेशर को कम करता है और साथ ही साथ आपके खून को भी पतला करता है। तो ऐसे लोग लहसुन का सेवन अगर उन्हें और कोई प्रॉब्लम है उसके लिए ना करें।
प्रेग्नेंट मदर वगैरह हैं, उन लोग भी इसका सेवन ना करें, क्योंकि कभी-कभी कुछ लोगों को सल्फर कंटेनिंग कंपाउंड रहता है, उससे एलर्जी वगैरह भी हो सकती है, इसलिए ऐसे लोगों को लहसुन का सेवन नहीं करना चाहिए। अदरवाइज बाकी हर उम्र का व्यक्ति लहसुन का सेवन कर सकता है। गर्मी में इसकी क्वांटिटी कम रखिए, एक आपकी कली काफी है, सर्दियों में आप इसकी दो कली आराम से ले सकते हैं। तो दोस्तों ये तो था लहसुन के बारे में एक जनरल इंफॉर्मेशन। आई होप दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी और आप जान पाए होंगे कि आपके घर में मौजूद वो लहसुन जिसे हम सब्जियों में इस्तेमाल करते हैं, जिसे हम टेस्ट बढ़ाने के लिए सिर्फ प्रयोग करते हैं, उसके अंदर कितने सारे औषधीय गुण हैं, आप कितनी सारी बीमारियों से निजात पा सकते हैं सिर्फ लहसुन की एक से दो कलियों से। और बहुत ही आसान, बहुत ही सस्ता और बहुत ही बेनिफिशियल ये आपका लहसुन का सेवन रहता है। और कोई भी लहसुन खा सकता है, बहुत गंदा टेस्ट नहीं लगता है। छोटे बच्चे यदि खाने से मना करें कफ कोल्ड की प्रॉब्लम के लिए, तो आप हल्का सा लहसुन रोस्ट करके भी दे सकते हैं। उसमें आप नॉर्मली अपने तवे पर लहसुन को अगर एक दो बार रोस्ट कर देंगे हल्का सा, थोड़ा सा, तो उसमें जो कड़वाहटपन रहता है हल्का सा, वो दूर हो जाता है और आराम से बच्चे उसे खा भी सकते हैं। तो बच्चों को आप इस तरह से दे सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों मुझे दीजिए इजाजत। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, मिलते हैं इसी तरह के अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।